नमस्कार, मैं दिति फौजर, आप देख रहे हैं हमारे साथ नगरी मीडिया। आज हम आपको बताएंगे बॉलीवुड की पांच ताजा खबरों के बारे में। सबसे पहले अभिनेता मिथुन चक्रवर्ती शनिवार 10 फरवरी सुबह सीने में दर्द की शिकायत के बाद कोलकाता के अपोलो हॉस्पिटल के इमरजेंसी यूनिट में भर्ती हुए। इसके बाद से शाम को डॉक्टर्स ने उनके हेल्थ के बारे में अपडेट दिया और बताया कि उन्हें ब्रेन स्ट्रोक हुआ था। इसके बाद से ही एक्टर देबश्री रॉय भी उनसे मुलाकात करने गई और उन्होंने खुलासा किया कि अब एक्टर ठीक होने वाले हैं। इसके साथ ही वहीं सलमान खान के मशहूर रियलिटी शो बिग बॉस 17 का सीजन दो हफ्ते पहले ही समाप्त हो चुका है। उसके बाद बाहर आने के बाद अंकिता लोखंडे और उनके पति विक्की जैन की झगड़ों को लेकर काफी अंकिता को ट्रोल और टारगेट किया जा रहा है। अब इस मामले को लेकर एक्ट्रेस ने अपनी चुप्पी तोड़ी है। वहीं इसी बीच बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनौत अक्सर अपने बेबाक जवाब के लिए जानी जाती हैं। अब एक्ट्रेस ने कई बार बॉलीवुड से लेकर ऐसे मुद्दे उठाए हैं और राजनीति के मुद्दे भी उठाए हैं कि उनकी राय काफी ज्यादा अच्छी होती है। अब हाल ही में एक्ट्रेस को इवेंट के दौरान पूछा गया कि वो देश की प्रधानमंत्री बनने की इच्छा रखती हैं या नहीं। ऐसे में कंगना ने जवाब दिया कि मैंने अभी-अभी इमरजेंसी नामक फिल्म बनाई है, उसे फिल्म को देखने के बाद कोई भी मुझे प्रधानमंत्री बनाने या उसके रूप में देखने के लिए पसंद नहीं करेगा। इसके साथ ही कुछ फिल्म ऐसी होती है जिन्हें पर्दे पर रिलीज के बाद पता चलता है कि ये फिल्म कितनी अच्छी हो सकती है। यही कथन है star Telugu superstar film HanuMan के बारे में। पूरी तरीके से फिट बात जाती है कि ये फिल्म बहुत ही ज्यादा अच्छी हुई। हनुमान ने अपनी शानदार कहानी और कमाल के वीएफएक्स एक्शन सीक्वेंस के जरिए दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया। थिएटर्स में धूम मचाने के बाद अब फैंस इस मूवी को ओटीटी रिलीज के लिए भी इंतजार कर रहे हैं। इसके साथ ही ऋतिक रोशन की फाइटर फिल्म को भी लेकर जिस बात की उम्मीद की जा रही थी, आखिरकार वही हुआ। वीकेंड पर फाइटर ने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में उछाल में उम्मीद थी और वो भी नजर होते हुए आया। शनिवार को इस फिल्म को कारोबार करते हुए इतना बड़ा कलेक्शन हुआ है कि इसकी सत्रहवें दिन भी एरियल एक्शन फिल्म थ्रिलर की 13.7 करोड़ की कमाई हुई है। ऐसी और जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ।